Himachal की एक और सीरीज़ में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये क्लास सेकंड होगी जे I T के रिगार्डिंग। यहाँ पे हम इनपुट आउटपुट डिवाइसेस से जो भी क्वेश्चन बनते हैं वो क्वेश्चन देखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम सभी डिस्कस करेंगे। चलो शुरू करते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन है the O C R stands for. देखिए, ओ सी आर का मतलब क्या होता है? देखिए, ओ सी आर का मतलब होता है ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। देखिए, इसे रीडर के नाम से भी जानते हैं, ऑप्टिकल करेक्टर रीडर या रिकॉग्नाइजेशन। इन दोनों में कुछ भी आ जाए तो ये दोनों सही होंगे। अब बात करते हैं ओ सी आर होता क्या है। देखिए, ऑप्टिकल करेक्टर रीडर या रिकॉग्नाइजेशन, इसका जो काम होता है कन्वर्ट करना scanned images into text file. जो भी इमेज को हम स्कैन करते हैं, एग्जाम्पल के तौर पर हमारे पास कोई पीडीएफ है, उसकी हम फ़ोटो खींचते हैं। ओ सी आर का काम होता है उस फ़ोटो को स्कैन करके उसमें जो भी टेक्स्ट लिखा है उसको कंप्यूटर रीडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करना, मतलब कि वर्ड फॉर्मेट में, डॉक्यूमेंट की फॉर्मेट में उसको कन्वर्ट करना किसका काम होता है? ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन का काम होता है। अगला है O M R stands for. देखिए, ओ एम आर का मतलब होता है optical mark reader, sorry optical, देखिए इसका ओ एम आर का मतलब होता है ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्नाइजेशन या ऑप्टिकल मार्क रीडर, ए इसका आंसर होगा। देखिए, हमें आपको पता है ओ एम आर शीट, जब हम ऑफलाइन एग्ज़ाम होते हैं हमारे, जैसे हमने Himachal प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग जो IT का हम जब भी एग्ज़ाम दिया होगा अपने आठ सौ सतारह का या अदर एग्ज़ाम दिए होंगे किसी भी तरह के Himachal प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के, तो हमें ओ एम आर शीट्स मिलती है, जहाँ पे हमने शीट पे हम सर्कल लगाते हैं। ठीक है, सर्कल लगाने पे हम जो भी आंसर मिलते हैं, चार जो ऑप्शन मिलते हैं उनमें हम ओ एम आर शीट में आंसर लगाते हैं। तो ओ एम आर शीट का काम क्या होता है, शीट में जो आपने सर्कल किए होते हैं उनको रीड करने के लिए किसका यूज़ होता है, ओ एम आर का ही यूज़ होता है। अगला प्रश्न है एम आई सी आर क्या होता है, मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। तो इसका आंसर होगा मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्नाइजेशन, इसका आंसर होगा। देखिए, आपने देखा होगा एम आई सी आर, इसका मेन काम होता है जो हमारे चेक्स होते हैं, ठीक है, उसको रीड करने का काम किसका होता है, एम आई सी आर का होता है। देखिए एम आई सी आर आप कभी भी चेक देखना तो यहाँ पे नीचे ऐसी लाइनें लगी होती है तीन, ठीक है, फिर तीन और लगे होते हैं, नंबर लिखे होते हैं, ठीक है। जो पहले होते हैं तीन वो सिटी दर्शाते हैं, अगले तीन वो बैंक का नेम बताते हैं और तीसरा बताते हैं वो ब्रांच कहाँ की है, ठीक है। वो क्या काम करता है, एम आई सी आर का काम होता है। अगला है फुल फॉर्म ऑफ यूएसबी। देखिए यूएसबी का मतलब होता है, सोचिए देखिए इसका आंसर होगा यूनिवर्सल सीरियल बस। देखिए इसे यूएसबी आज भी बहुत यूज़ होती है और जो भारतीय थे अजय भट्ट, इनके द्वारा इसके तैयार किया गया था। ठीक है, इन्होंने ये इनके फाउंडर हैं अजय भट्ट। यूएसबी भी बहुत तरह की है। देखिए यूएसबी हम जैसे pen drive pen drive ATC, ठीक है, वो यूएसबी है। देखिए हमारे पास यूएसबी भी एक सीरियल पोर्ट आता है, एक पैरेलल पोर्ट आता है। देखिए सीरियल पोर्ट वो होते हैं जहाँ पे कीबोर्ड और माउस का यूज़ होता है। वो पोर्ट जिसमें हमारे पुराने समय में जैसे कीबोर्ड माउस कनेक्ट होते थे उन्हें सीनियर सीरियल पोर्ट कहते हैं। पैरेलल पोर्ट वो होते हैं पुराने समय में प्रिंटर को अटैच करने के लिए जिस पोर्ट का यूज़ होता था उसे हम पैरेलल पोर्ट कहते थे। अब इन दोनों का यूज़ छोड़ के अब हम यूएसबी का यूज़ करते हैं। इजी है, इजीली हम कहीं पे भी लेके जा सकते हैं और इसमें जो स्पीड भी इसकी बड़ी हाई है किसी भी चीज़ को ट्रांसफ़र करने की। देखिए जो सीरियल पोर्ट होता है जो उसमें डाटा ट्रांसमिट होता है one bit at a time होता है, बट जो पैरेलल पोर्ट होता है उनमें many bits at a time होता है, मतलब वन बाइट एट बिट में जो डाटा ट्रांसफ़र होता है या ट्रैवल होता है पैरेलल पोर्ट में। देखिए एक क्वेश्चन है जो पूछा जा रहा है आजकल एग्जाम में कि दो कंप्यूटर को अटैच करना है, ठीक है, उनमें जो भी आ, कुछ कम्युनिकेट करना है दो कंप्यूटर के बीच में या कुछ ट्रांसफ़र करना है तो उसे क्या बोलते हैं, तो इसका आंसर होगा फायरवायर। ठीक है, ये भी याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए क्वेश्चन है, in laser printer printing is achieved by deflecting laser beam on to. देखिए लेज़र प्रिंटर में किसका यूज़ होता है, इसका जो आंसर होगा बी होगा, फोटो सेंसिटिविटी। देखिए फोटो सेंसिटिव का यूज़ होता है, मतलब कि क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, फोटो सेंसिटिव टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है। पहले समझिए ये एक हाई क्वालिटी प्रिंटर है, लाइट टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है। जो स्पीड है इसकी मापी जाती है पेज पर मिनट में। किसमें मापी जाती है? पेज पर मिनट में इसकी जो स्पीड है मापी जाती है पीपीएम में। और जिसमें जो इंक यूज़ की जाती है वो कौन सी की जाती है? पाउडर की फॉर्म में यूज़ की जाती है, जिसे पाउडर कार्टेज भी बोलते हैं। अगला प्रश्न है, a kind of serial dot matrix printer that form characters with magnetically charged inks dot is called. सोचिए इसका क्या आंसर होगा, तो इसका आंसर होगा इंक जेट प्रिंटर। देखिए क्या कहने की बात कर रहा हूँ, देखिए इंकजेट प्रिंटर कैसे प्रिंटर होते हैं जो हमारे होम या ऑफिस में इसको हम पर्सनली यूज़ करते हैं, वो इंकजेट प्रिंटर होते हैं। देखिए इसमें जो इंक का यूज़ किया जाता है, इस प्रिंटर का यूज़ मैंने बता दिया बिजनेस के लिए किया जाता है, होम ऑफिस इंकजेट प्रिंटर का ही यूज़ किया जाता है। अगला है printer is an example of, देखिए प्रिंटर एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है आउटपुट डिवाइसेस का। ठीक है, किसका एग्जाम्पल है? आउटपुट डिवाइसेस का एग्जाम्पल है। प्लोटर इज ए, देखिए प्लोटर की बात करें तो प्लोटर भी एक आउटपुट डिवाइस है। देखिए प्लोटर एक्चुअली में होते क्या हैं, देखिए प्रिंटर के एडवांस फॉर्म है वो प्लोटर कहलाते हैं। जैसे हमने बैनर बनाने होते हैं तब तब किसका प्लोटर का यूज़ किया जाता है, या आर्किटेक्चर जो डिज़ाइन तैयार होता है, ब्लू प्रिंट डिज़ाइन होता है किसी भी घर का, तो प्लोटर का यूज़ किया जाता है। जो कैड होता है, कैम का यूज़ जो काम होता है कैड कैम का, वो भी प्लोटर के थ्रू ही होता है। पेज पर मिनट में इसकी स्पीड मापी जाती है, बैनर बनाने में काम आता है। प्लोटर प्रिंट्स, क्या प्लोटर क्या प्रिंट करता है? With ball ball point pen electrostatically with the ink pen, इसका होगा ऑल ऑफ the above. देखिए प्लोटर की बात करें, मैंने जैसे आपको बताया कि प्लोटर का use architecture design, blueprint जो मकान का डिज़ाइन किया जाता है उसके लिए किया जाता है, जो नक्शा बनता है, बैनर्स बनते हैं वो प्लोटर के थ्रू बनाए जाते हैं। कैड कैम टेक्नोलॉजी का यहाँ पे यूज़ होता है। प्लोटर की जो स्पीड है पेज पर मिनट में मापी जाती है। बट एक बहुत अच्छी बात है यहाँ पे, जो इसमें टेक्नोलॉजी यूज़ की जाती है उसे कहते हैं प्रिंटर वेक्टर ग्राफिक्स। क्या कहते हैं ये याद रखना है, प्रिंटर वेक्टर ग्राफिक्स इस टेक्नोलॉजी को कहते हैं, जहाँ पे पेन, पेंसिल या मार्कर या अदर डिवाइसेस का यूज़ किया जाता है किसी भी डिज़ाइन को तैयार करने के लिए। Plotter are very useful in application such as computer aided design, work word processing, financial accounting. मैंने बता दिया कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन के लिए कैड कैम टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ की जाती है प्लोटर में। अगला प्रश्न है, to produce high quality graphics hard copy in colour you would want to use. देखिए हाई क्वालिटी के लिए किसका यूज़ किया जाएगा, वो प्लोटर का ही यूज़ किया जाएगा। मैंने बता दिया कि एडवांस वर्जन है प्रिंटर का प्लोटर। इसमें भी दो तरह के आते हैं, ड्रम प्लोटर और फ्लैट बेड प्लोटर।
अगला प्रश्न है which of the following inkless printer. देखिए इंकलेस प्रिंटर कौन सा है, जो इसका आंसर होगा वो है थर्मल प्रिंटर, इंकलेस प्रिंटर है। कौन सा थर्मल प्रिंटर कौन सा है, इंकलेस प्रिंटर है। इसमें जो प्रिंट किया जाता है हीट टेक्नोलॉजी से किया जाता है, जैसे एटीएम हो गए, पोज मशीन होगी, स्वैपिंग मशीन जिसे कहते हैं, वहाँ पे थर्मल प्रिंटर का यूज़ किया जाता है। नो इंक, इसमें थर्मोक्रोमिक पेपर का यूज़ किया जाता है, उसके थ्रू ही यहाँ पे प्रिंट किया जाता है थर्मल प्रिंटर में। जैसे आपने देखा होगा एटीएम मशीन से हमारी जब पैसे निकालते हैं तो हमें एक स्लिप मिलती है, तो उसमें क्या होता है, वो थर्मल प्रिंटर पर ही वर्क करते हैं। कुछ ही देर में जैसे हम हाथ से साफ़ करें तो वो बिल्कुल साफ़ हो जाता है, क्योंकि उस पर जो इंक है ज़्यादा देर टिकती नहीं है। अगला है laser printer is invented at in the year. देखिए लेज़र प्रिंटर को इन्वेंशन हुई थी, वो ही थी दोस्तों 1969 में, ठीक है, जीरोक्स के द्वारा 1969 में रेडी की गई थी, तो इसका ए आंसर होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, ink jet printer and laser printer are the example of. Ink jet printer and laser printer are the example of impact, non impact, thermal, ये इनमें से कोई नहीं। तो इसका होगा इंक जेट प्रिंटर वो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर के अंदर आते हैं, ठीक है। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर में तीन तरह के प्रिंटर आते हैं, thermal printer, laser printer, ink jet printer, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, hard copy of a document is printed on paper, stored in CD, stored in floppy, या इनमें से कोई नहीं। देखिए हार्ड कॉपी जो होती है वो प्रिंट की जाती है पेपर के ऊपर ही, जब हम फिजिकली किसी को टच करते हैं वो हार्ड कॉपी ही कहलाती है, तो इसका ए आंसर होगा। Which of the following high speed non impact printer are fast enough to print the entire book in about one minute, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा लेज़र प्रिंटर के द्वारा ही किया जाता है। देखिए ये इम्पोर्टेंट थे जो क्वेश्चन। अगला है इम्पैक्ट प्रिंटर आर, तो इम्पैक्ट प्रिंटर का आंसर होगा strike a ribbon, engage the paper to produce character image, ये आपको याद रखना है, ए इसका आंसर होगा। uh, देखिए सिंपल भाषा में बताऊं तो इम्पैक्ट प्रिंटर वो प्रिंटर होते हैं, ऐसे प्रिंटर जो प्रिंट निकालने के लिए पेपर से इंटरेक्ट करे उसको इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं, ठीक है। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर वो प्रिंटर हो गए जो इसका इंटरेक्शन नहीं होता है पेपर के साथ, उसको नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर कहते हैं। तो अगला है impact printer that uses an interchangeable rotating printing unit for hard copy about output is, तो वो होगा daisy wheel printer. Daisy wheel printer देखिए डेजी व्हील प्रिंटर का काम क्या था? प्रिंटर करेक्टर के साथ साथ इमेज भी लो क्वालिटी की प्रिंट करने की कैपेबिलिटी रखता था, जिसकी स्पीड हम बात करते हैं करेक्टर पर सेकंड में ही, करेक्टर पर सेकंड में इसकी स्पीड को मापा जाता था। अगला है printed information card exist physically and is a more permanent form of output that than that presented on a display device. इसका जो आंसर होगा हार्ड कॉपी। प्रिंटेड इंफॉर्मेशन का मैंने बता दी, हार्ड कॉपी को ही कहते हैं जिसको हम फिजिकली टच कर सकते हैं। देखिए आज के लिए इतने ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। Thank you, have a nice day, God bless you all, bye bye.